हरे कृष्णा, आज हम आपको बताएँगे कि कब है सावन मास की पुत्रदा एकादशी, क्या होगी एकादशी की पूजा विधि, पूजा का शुभ मुहूर्त और किस समय और कैसे खोले श्रावण पुत्रदा एकादशी का व्रत। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को पुत्रदा एकादशी का व्रत रखा जाता है। ये व्रत भी सभी एकादशियों की तरह भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित है। सावन मास में पड़ने वाली इस एकादशी का विशेष महत्व है। इस दिन श्री हरि विष्णु की विधिवत पूजा करने के साथ व्रत रखने से हर दुख दर्द दूर हो जाता है और भगवान शिव का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस एकादशी को पवित्र उत्पन्न एकादशी या पवित्र एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। आइए जानते हैं पुत्रदा एकादशी की सही तारीख और शुभ मुहूर्त, पारण का सही समय। इस बार सावन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का प्रारंभ होगा 15 अगस्त गुरुवार की सुबह दस बजकर अट्ठाईस मिनट से। एकादशी तिथि की समाप्ति होगी 16 अगस्त शुक्रवार को सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक। इसीलिए सावन मास के पुत्रदा एकादशी का व्रत 16 अगस्त दिन शुक्रवार को ही रखा जाएगा। 16 अगस्त शुक्रवार के दिन सूर्योदय होगा छह बजकर सात मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर चौवन मिनट पर। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त रहेगा सुबह चार बजकर इकतीस मिनट से पाँच बजकर उन्नीस मिनट तक। अमृतकाल रहेगा सुबह छह बजकर सत्ताईस मिनट से आठ बजकर दो मिनट तक। इस दिन अभिजीत मुहूर्त रहेगा दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक। राहु काल रहेगा साढ़े दस बजे से बारह बजे तक। एकादशी तिथि के बाद द्वादशी तिथि का प्रारंभ होगा 16 अगस्त शुक्रवार को सुबह नौ बजकर चालीस मिनट से। द्वादशी तिथि की समाप्ति होगी 7 अगस्त शनिवार की सुबह आठ बजकर छह मिनट पर। 16 अगस्त दिन शुक्रवार को हरिवासर समाप्त होगा दोपहर तीन बजे तक। एकादशी की तिथि में तुलसी में जल देना या तुलसी तोड़ना मना है, इसीलिए आप एकादशी की पूजा के लिए 15 अगस्त को ही सुबह 10 बजे से पहले तुलसी की पत्तियां तोड़कर पानी में रख ले। शनिवार 17 अगस्त 2024 यानी द्वादशी के दिन सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर आठ मिनट से, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर तिरपन मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त रहेगा सुबह चार बजकर इकतीस मिनट से पाँच बजकर उन्नीस मिनट तक। इस दिन अमृतकाल रहेगा सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से आठ बजकर चवालीस मिनट तक। राहु काल रहेगा सुबह नौ बजे से साढ़े दस बजे तक। आइए अब जानते हैं श्रावण पुत्रदा एकादशी व्रत का पारण करने यानी इस व्रत को खोलने का सही समय। पुत्रदा एकादशी का पारण करने का सही समय रहेगा 17 अगस्त दिन शनिवार के दिन सुबह छह बजकर आठ मिनट से आठ बजकर छह मिनट तक। आइए अब जानते हैं एकादशी व्रत की पूरी पूजा विधि के बारे में।
एकादशी के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर पानी में गंगा जल की कुछ बूंदें डालकर स्नान करें। फिर मंदिर में भगवान विष्णु के पीले वस्त्र और श्रृंगार करें। भगवान विष्णु को तुलसी पत्र अवश्य चढ़ाएँ। फिर पुत्रदा एकादशी व्रत की कथा पढ़े। पुत्रदा एकादशी की पूरी कथा हमारे चैनल पर डाली जाएगी, आप उसे एकादशी के दिन अवश्य सुने। फिर भगवान श्री हरि विष्णु की आरती करें और प्रभु को मौसमी फलों का और मिठाइयों का भोग लगाए और भगवान के सामने पूरे मन से एकादशी व्रत करने का संकल्प ले। इस दिन विष्णु सहस्त्र नाम और श्रीमन भगवत गीता का कम से कम एक अध्याय अवश्य पढ़े और हरे कृष्णा महामंत्र यानी हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे, इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। आइए आप जानते हैं पुत्रदा एकादशी को खोलने की पूरी पूजा विधि। पुत्रदा एकादशी के अगले दिन सुबह जल्दी उठकर सबसे पहले तुलसी देवी में पानी दे, फूल चढ़ाएं और तुलसी महारानी की आरती करें। फिर तुलसी पत्र भगवान विष्णु को अर्पित करें, उन्हें फूल और तुलसी पत्र चढ़ाकर उनकी आरती करें। फिर घर में बने मीठे नमकीन पकवानों का भगवान श्री विष्णु को भोग लगाएं और व्रत के दौरान जाने अनजाने में आपसे हुई सभी गलतियों की भगवान विष्णु से क्षमा मांगे। भगवान को चढ़ाए हुए भोग को खाकर ही अपना व्रत खोले। तो ये थी आज की वीडियो। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।